हेलो गाइज बेलकम पैक्टो मारी चनल दोस्तों सागत अपका फिच्छ अमारी एक और नई वीडियो में दोस्तों आज हम एक आपके आपके फेस के लिए बहुत ही जादा अमेजिंग सा फेसप्रैक बनाएंगे जो है अमारे अनार का फेसप्रैक अनार एक ऐसा फल है जो हम अनार का face pack आपकी skin के लिए बहुत ही ज़ाता फायदे मंद है तो यहाँ पर हमने अनार peels powder का यूज किया है आप चाहे तो अनार के juice का भी यूज कर सकते हैं और आप घर पर भी इसे बना सकते हैं और आप अनार के जो छिलके होते हैं उनको छिलकर आप घर पर भी इसका पैक बना सकते हैं तो यहां पर मैंने दो चमच ले रखी है अनार का जो पाउडर है पील्स पाउडर उसको फिर उसमें हमने दो चमच डाला है तो यहाँ पर मैंने थोड़ा सा विटमिन E का कैपसूल डाल लिया है और इसके बाद हमें इसमें डालना है सहथ यानि की हनी इसमें थोड़ा सा हमें एक से डियर चमच सहथ एड़ कर लेना है जो कि सर्दी का मौसम है तो सर्दी के मौसम में हमारी से साइनिंग बनती है सहथ सी तो यहाँ पर मैंने थोड़ा सा सहथ एड़ किया है आप चाहे तो यहाँ पर विटमिन E का कैपसूल भी एड़ कर सकते हैं तो आप इसको इसके भी कर सकते हैं तो यहां पर मैंने एक एक कैपसूल डाल लिया है फिर उसके बाद इन सभी चीज़ों को वापस में मिक्स कर लेना है और इसमें आपको अगर ये पैक आपका बनका रेड़ी नहीं हुए तो आप इसमें थोड़ा सा गुलाव जल डाल सकते हैं नहीं तो आप पानी भी इसमें एड़ कर सकते हैं और नहीं तो आपके पास गुलाव जल है तो अनार की जो फेस पैक होता है उससे आपकी सकी पिंपल्स हैं दाग दब्बय जहाईयां जोली है उन सारी समस्यां उससे आपको छुटकारा मिलता है आपकी स्कीन एकदम से गलो करती है अगर गर्वी के मौसम में आपकी स्कीन बहुत जादा टैनिंग हो चुकी है तोटन की शमस्या है तो आप अनार के रस में रही मिलाकर आगर आप पने फेस पर लगाएंगे तो आपकी स्कीन टैनिंग शमस्या है बुदूर हो जाती है ज्यूलिया है, उम्र से पहले जो बुडापा दिखने लगता है वो भी खतम हो जाता है तो हमारा जो फेस पैक है बनकर रेडी हो चुका है अब हमें इसे अपने चेहरे पर लगाना है 15 मिनिट के लिए तो सबसे पहले अपने फेस को क्लीन कर लिया है आप चाहे तो डारेक्ट फेस बास भी कर सकते हैं नहीं तो किसी भी कोहदी है अपने चेहरे पर कोई भी पैक लगाएं और यह अनार के फेस पैक से आपकी इसकीन एकदम करेगी आपके ले neighborhood को कम सब्सक्राइब एक दिन लगाना ही है और आपको पंद्रह मिनिट के लिए कम सब्सक्स कब्सक्राइब लगाना है अप चाहे तो हभ्टे me do बार यूज़ करते हैं तो आपकी स्कीन में कि जो भी समस्या है आपकी स्कीन की जो ओपन पोर्ष की समस्या है आपके पोर्ष को क्लीन करेगी अगर आप यहां पर अनार पील्स पाउडर का यूज़ नहीं करना चाहते तो आपके पास फ्रेस अकर अनार है तो आप अनार के दानों है कालपन है बोन सारह खत्म हो जाएगा आनार से हामारे जाचरे पर जो दिखने वाली एगंसr निग को कमकरती है चैरे के लिए हमारी skin signing और चमक आती है और सहे से हमारे चेरे के जो open pores होते हैं उनको साफ करने में भी मदद करती है और दही हमने इसमें दही भी add किया है दही हमारी skin को पोसर देती है और दही में जो तत्व होते हैं हमारे चेरे को hydrate करते हैं दही से हमारी skin है वो बहुत ही अच्छी रहती है मतलब इसकिन टॉन है वो सही रहती है साथ ही दही हमारी सकिन में नमी को लॉक करती है हमारी सकिन को एकदम हाइडरेट करती है तो जिससे हमारी सकिन बहुत ज़्यादा गिलो करने लगती है इसकिन कभी रोखी और ड्राई नहीं होती है अगर आप पैक बनाने में ज़्यादा टीम टाम नहीं करना जादे तो आप नॉर्मली इसके मतलब जो अनार की दाने हैं उनका रश निकाल कल आप अगर इसमें सहद मिला कर भी अगर आपने चेहरे पर इसको अप्लाई कर लिया 15 मिनिट के लिए तो आप भी अपने चेहरे पर एक गजब का गिलो देखेंगी और अगर आपने इसके रस को भी अगर इसमें सहद मिला कर अगर आपके इसकिन पर बहुत जादा काले पन किया पी टैनिंग की समस्या है तो आपने अगर इसको दही में अड़ करके अगर इसको लगा लिया तो इससे आपकी इसकिन बहुत जादा गिलोइंग बनेगी और आपकी इसकिन पर हमेशा एक नमी बनी रहेगी आपके इसकिन के लिए दही एकदम टॉनर का काम करता है तो यहां पर आपको कोई भी जो म finns करेंगे अगर जेल लेकर आपको आपने फेस को दो मिनिट के लिए मसाज करें इससे आपकी इसकिन की जो भी जुर्णी बना जाता है वह सारी समस्द्स filled with बिन भांतर आपकों अपने भी दियुसरी 75-8- hire आपके एकदम सी गरेंच पर लोगरे चमकती नमまず होगे तो आप आप यहां पर कोई भी अपना फेवरेट और ले सकते हैं और जैल भी ले सकते हैं कोई भी जो आपकी स्किन पर सुट वेल हो और आपको यह वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज मेरे चान को लाइक से शब्सक्राइब जरूर करें और और बैल आइकन को भी जरूर दबाए ताकि हमारी कोई भी वीडियो हो उसका नोटिपकेस आप तक सबसे पहले पहुचे और मिलती हैं अंगली वीडियो में थैंक यू